दोस्तों पांच ऐसी आदतें हैं जो ना सिर्फ इंसान को अपनी नज़र में बल्कि दूसरों की नज़र में भी हीरो से ज़ीरो बना देती हैं। पहले नंबर पे masturbation, porn addiction, mobile पर गंदी गंदी वीडियोस देखते रहना, गंदी आदत में पड़ जाना। दोस्तों ये आदत वक्ती तौर तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छा फील करवाती है, लेकिन इन फ्यूचर इसका बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। जैसे कि माइंड पर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस फील करना, चिड़चिड़ापन सा पैदा हो जाना, कोई भी काम करने को दिल ना करना, पढ़ने को दिल ना करना। दोस्तों इसके अलावा कुछ दिनों बाद बहुत ज़्यादा जिस्म में कमज़ोरी फील करना, जिस्म टूटता हुआ ऐसा फील करना, एनर्जी ना होना, मुंह बिल्कुल कमज़ोर हो जाना, चूसनी सा बन जाना। दोस्तों ये इससे इतने ज़्यादा नुकसान हो सकते हैं। इसके अलावा शादी के बाद जो आप असल मज़े की लाइफ गुजारना चाहते हैं वो भी नहीं गुजार पाएंगे। इसका बहुत ज़्यादा नुकसान है अगर आप इस आदत में पड़े रहते हैं। ये आपको हीरो से ज़ीरो बना देगी, सेहत के लिहाज से भी और लोगों की नज़र में भी। दोस्तों दूसरे नंबर पे हर किसी के साथ फ्री हो जाना, बहुत ज़्यादा हंसते रहना, बहुत ज़्यादा बोलते रहना। दोस्तों जो हर किसी के साथ फ्री हो जाता है, बहुत ज़्यादा बोलता है या बहुत ज़्यादा हंसता रहता है, उसकी इज़्ज़त नहीं होती है। तो इसलिए आप कम बोला करें, पॉइंट की बात किया करें, ज़्यादा ना बोलें, जहाँ पर बात करनी है वहाँ पर करें, हर टाइम ही ना हंसते रहा करें। और किसी के साथ इतने ज़्यादा ना फ्री हुआ करें कि आप अपने सारे उसको सीक्रेट ही बता दें और वो मीठा मीठा होकर आपसे पूछता जा रहा है और अपना आप अपना सारा भेद खोलते जा रहे हैं और आप अपने सारे अंदर के सीक्रेट और इसके अलावा अपनी कमज़ोरियाँ भी उसको बताते जा रहे हैं। दोस्तों जब आप अपने सारे सीक्रेट और अपनी कमज़ोरियाँ उसको बता देंगे तो इंसान के बदलने का पता नहीं चलता। आज इंसान कुछ और और एक मिनट बाद इंसान बदल जाता है, पता नहीं चलता। अगर वो बदल गया तो आपके सारे वो सीक्रेट दूसरों को बताएगा, आपको हर्ट करेगा, आपकी कमज़ोरियों को टारगेट करेगा, आपको फिर तकलीफ़ देगा, आपको ब्लैकमेल करेगा। तो दोस्तों इसलिए थोड़े सीरियस रहें, थोड़े मैच्योर बनें। और तीसरे नंबर पे किसी को भी फोर्स मत करें, किसी को भी मजबूर मत करें कि यार मुझे प्यार दो, यार मुझे टाइम दो, यार मेरी कदर करो, मेरी इज़्ज़त करो। दोस्तों कहने से कोई भी इज़्ज़त नहीं करता, कहने से कोई भी प्यार नहीं करता। दोस्तों जब आप किसी के पीछे पड़ते हो, किसी को फोर्स करते हो, मजबूर करते हो, तो आपकी वैल्यू, आपकी इज़्ज़त बिल्कुल गिर जाती है। तो दोस्तों जिसने प्यार करना होता है उसको कहने की ज़रूरत नहीं होती। आप खुद समझदार हैं कि वो प्यार ही क्या जहाँ पर भीख मांगनी पड़े, तरले करने पड़े, मिन्नतें करनी पड़े। दोस्तों वो प्यार नहीं है, वो टाइम पास है। अपनी इज़्ज़त मत ख़राब करें, अपनी इज़्ज़त मत कम करें, हीरो से ज़ीरो मत बने, बल्कि आप अपनी इज़्ज़त बढ़ा के रखें। जो प्यार करता है ठीक है, नहीं करता तो उसको फ़ारिग कराएं। और दोस्तों चौथे नंबर पे किसी ने कुछ कह दिया तो उसकी बात को दिल पे ले लेना। जैसे कि फॉर एग्जांपल किसी ने कह दिया ओए मोटे, ओए पतले, ओए ये, ओए वो, तो दोस्तों लोगों का हम मुंह नहीं बंद कर सकते। अगर किसी ने कुछ आपको कह दिया या आपके पीछे आपकी बुराइयां कर रहा है तो आप टेंशन ना लें, अल्लाह ताला की ज़ात इज़्ज़त देने वाली है, वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तो अगर कोई भी आपको बातें कर रहा है और आप उसकी बातों को दिल पे ले रहे हैं, यार उसने क्यों कह दिया, यार मेरी बेइज्जती कर दी, ये हो गया वो हो गया, तो दोस्तों कोई भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। हम इन लोगों को चेंज नहीं कर सकते। ये हर जगह पर थोड़े बहुत लोग होते हैं तनकीद करने वाले, बुरा कहने वाले, इनकी टेंशन मत लिया करें, इनको दिल पे मत लिया करें। थोड़े से अपने आप को मजबूत बनाएं, ऐसे लोग तो ज़िंदगी भर ही मिलते रहेंगे। मैं आप लोगों के लिए पूरी रिसर्च करके, पूरी मेहनत करके, देखें पंखा बंद है, गर्मी में मैं वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए, फिर भी सौ दो सौ कमेंट में से एक दो कमेंट ऐसे ही आ जाते हैं, बकवास ना कर और चवले ना मार। तो मैं उनकी बातों को दिल पे लेने लग जाऊँ तो मैं वीडियो बनाना ही छोड़ दूँगा। तो मैं उनकी बातों को दिल पे नहीं लेता, क्योंकि ऐसे लोग इस दुनिया में रहेंगे और ये तनकीद करते रहेंगे, बुरा भला कहते रहेंगे, इनकी बातों को कभी दिल पे मत लो। और पाँचवें नंबर पे किसी से उम्मीद मत रखो कि आज मैंने इसके लिए इतना अच्छा किया है, ये कल को मेरे साथ इतना अच्छा करेगा। दोस्तों उम्मीद रखने का आजकल ज़माना नहीं है। आजकल तो अपने जो बच्चे हैं उनसे उम्मीद नहीं रखी जा सकती, क्योंकि ऐसे वाक़या टीवी पे ख़बरों पे देखने को मिलते हैं कि बच्चे अपने माँ बाप को धक्के दे के घर से बाहर निकाल देते हैं, उनको खाना नहीं देते और उनसे तंग आ जाते हैं कि यार ये बाबा क्या तंग ही करता रहता है। तो दोस्तों जो माँ बाप अपने बच्चे के लिए इतना कुछ करते हैं, उसको पढ़ाते हैं लिखाते हैं और बच्चे उनके लिए नहीं करते, तो आप समझ सकते हैं कि किसी पर उम्मीद हमें नहीं रखनी चाहिए। मैं सबकी बात नहीं कर रहा, कुछ लोग कुछ बच्चे ऐसे निकल आते हैं। तो दोस्तों अगर आप किसी से उम्मीद रखते हैं कि आज मैंने इसके लिए अच्छा किया, कल को ये मेरे साथ अच्छा करेगा, तो आपकी जब उम्मीद टूटेगी तो आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी। तो इसलिए किसी पे उम्मीद मत रखें। आपने अगर किसी के साथ अच्छा करना है तो अल्लाह की रज़ा के लिए अच्छा कर दें और बस कहानी ख़त्म। बस अल्लाह ताला को राज़ी करने के लिए, अल्लाह ताला को खुश करने के लिए अच्छा कर दें, उम्मीद ना रखें कि ये भी मेरे साथ अच्छा करेगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोस बनाता रहता हूँ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।